पिलख कर दोस्तों आपका स्वागत है वशीकरंट स्पेशलिस्ट में कि आप जानना चाहते हैंक एसा तरीका जिससे आप किसी को भी अपने वश में तुरंथ कर सकते हैं आज हम आपके लेकर आए हैं एक ऐसा तिलक जिसको लगाने से आप किसी को भी अपने वश्मे कर सकते हैं इसे कहा जाता है वशीकरण तिलक वशीकरण के आसान तरीकों में से एक तरीका ये भी है ये तिलक आपकी मदद करेगा लोगों को अपने वश्मे करने में इस वश्यकरन तिलक की वज़े से आपके सामने आने वाले लोगों को आप अपने इशारे पर नचा सकते हैं हम इस वश्यकरन तिलक का इस्तमाल करके अपना कारे पूरा कर सकते हैं और एक खुशाल जीवन बिता सकते हैं, कामयाभी पा सकते हैं इस वर्शीकरण तिलक का इस्तमाल कई सालों से किया जा रहा है, इसका इस्तमाल कई जगों पर होता है, जैसे कि नौकरी, आफिस, बिजनेस और अगर आप अपना मनचाहा प्यार पाना चाहते हैं, परिवार में किसी को वश्मे करना चाहते हैं, तब भी आप इस तिलक का इस तो आईए बताते हैं आपको वशीकरण तिलक बनाने का असान सा तरीका सबसे पहले दोस्तों आपको थोड़ा सा सिंदूर लेना है तोड़ा सा किसर लेना है और थोड़ा सा शुद्ध्य गोरुचन् लेना ओम्नमुस सर्वलोकह वशम कराए कुरू कुरू स्वाहा इस मंतर का उपयोग करते हुए आपको इस तिलक का इस्तमाल करना है इससे आप किसी को भी वशमे कर सकते हैं लड़की को वशमे कर सकते हैं यहां तक कि जो लोग आपकी बात नहीं सुनते उन्हें भी आप अपने कॉल लगाएं राजशास्त्री को उनका नमबर है प्लस 918504067070 इस नमबर पर कॉल करके आप बात कर सकते हैं राजशास्त्री से और पासकते हैं अपने जिंदगी की सभी समस्याओं का समाधान